जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे NIELIT recruitment 2023 के बारे में। जिन लोगों को ना पता हो नीलिट क्या होता है तो मैं आपको बता देता हूँ। नीलिट का मतलब होता है National Institute of Electronics and Information Technology. दोस्तों आज की ये जो वैकेंसी है यह गवर्नमेंट वैकेंसी है, परमानेंट वैकेंसी है, इसलिए आप लोग बिल्कुल भी डाउट में ना रहें कि यह कोई अस्थायी भर्ती है या फिर प्राइवेट भर्ती है। इसके साथ ही दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इस भर्ती की चयन प्रक्रिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर इस भर्ती से जुड़ी अन्य जानकारी के बारे में। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो लोग इस भर्ती में इच्छुक हैं, मतलब जो लोग इस वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं, तो वो लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें, अदरवाइज आप लोग वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बात करते हैं इस भर्ती की ऑफिशियल जानकारी के बारे में। तो दोस्तों दोस्तों मैं आपको बता दूं आज की जो वैकेंसी है टोटल 80 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें ऑल ओवर इंडिया से सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मतलब आप पूरे भारत में किसी भी राज्य के रहने वाले हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप लोग इस भर्ती की शैक्षिक योग्यता को पूरा करते हैं, मतलब इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उसको आप पूरा करते हैं, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं मोड ऑफ एप्लीकेशन की, कि जो लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसमें आप सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग ऑफलाइन माध्यम से इसमें कोई भी एप्लीकेशन नहीं कर सकते हैं। और इस फॉर्म को जो अप्लाई करने की जो स्टार्टिंग डेट डेट है दोस्तों वो है 2 अक्टूबर 2023 और इस फॉर्म को जो भरने की जो लास्ट डेट है वो है इकतीस अक्टूबर 2023। मतलब आप लोग इसको इकतीस अक्टूबर 2023 के पहले पहले ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं फीस की, कि जो लोग इच्छुक अभ्यर्थी हैं उनको इसमें फीस कितनी पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसमें जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को दो सौ रुपये फीस देना है। वहीं एससी, एसटी और ऑल कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट को, मतलब आप किसी भी कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से हैं, तो उनको इसमें कोई भी परीक्षा शुल्क नहीं देना है। इसमें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के मेल कैंडिडेट को इसमें फीस दो सौ रुपये देना है। बात करें एज की, दोस्तों इसमें एज आपके अठारह सत्ताईस साल रहेगी और इसमें ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल की छूट मिलेगी और एससी एसटी को पाँच साल की छूट मिलेगी। और दोस्तों आपकी एज की गणना इकतीस अक्टूबर 2023 तक की जाएगी, मतलब आपकी एज इकतीस अक्टूबर 2023 तक अठारह सत्ताईस साल तक होनी चाहिए। वहीं आरक्षण के अनुसार ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट अपनी एज उसमें जोड़ लें। बात करते हैं दोस्तों इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर की, इस भर्ती की चयन प्रक्रिया क्या रहेगी। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, मतलब आपकी लिखित परीक्षा होगी। उसके बाद दोस्तों इसमें स्किल टेस्ट होगा। दोस्तों ध्यान रहे स्किल टेस्ट कुछ ही पोस्ट के लिए होगा। तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे, आगे मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी पोस्ट में स्किल टेस्ट होगा। इसमें हर एक पोस्ट में स्किल टेस्ट नहीं होना है। उसके बाद दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और सबसे लास्ट में आपका मेडिकल होगा। जो कैंडिडेट इन चारों फेसेस को क्लियर करेगा फाइनली उस भर्ती में सिलेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इसमें हर एक पद के लिए पदों की संख्या इसमें कितनी है और उसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी मांगी गई है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हेल्पर की। हेल्पर बी में दोस्तों 24 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें कैंडिडेट का हाई स्कूल पास होना अनिवार्य है। अगर कैंडिडेट केवल हाई स्कूल पास है तो वो हेल्पर बी के लिए अप्लाई कर सकता है। और दोस्तों जो लोग ट्रेड्समैन बी में अप्लाई करना चाहते हैं इसमें टोटल 26 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें कैंडिडेट का हाई स्कूल पास होना अनिवार्य है, प्लस उसके पास आईटीआई होना चाहिए, वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रिकल ट्रेड से होनी चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों ध्यान रहे जो लोग ट्रेड्समैन बी में अप्लाई करेंगे उनका स्किल टेस्ट होगा। अब दोस्तों बात करते हैं लैब असिस्टेंट ए की। इसमें दोस्तों पांच पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें कैंडिडेट का बारहवीं पास होना अनिवार्य है, वो भी साइंस साइड में। अगर कैंडिडेट साइंस साइड से बारहवीं पास है वो लैब असिस्टेंट ए के लिए अप्लाई कर सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं लैब असिस्टेंट बी की। इसमें बीस पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों इसमें दो प्रकार की एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है। पहली ये है कि अगर कैंडिडेट कैंडिडेट इसमें दसवीं पास है और प्लस उसके पास चार साल का एक्सपीरियंस है तो वो लैब असिस्टेंट बी के लिए अप्लाई कर सकता है। और दूसरी ये है कि इसमें अगर कैंडिडेट बारहवीं पास है या फिर उसके पास दो साल का एक्सपीरियंस है तो भी वो लैब असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकता है। मतलब इसमें आप हाई स्कूल या इंटर दोनों तरीके से पास हैं, बट आपके पास एक्सपीरियंस दो या चार साल का है तो आप लोग लैब असिस्टेंट बी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें सबसे आखिरी पोस्ट है ड्राफ्टमैन सी की, जिसमें दोस्तों पांच पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें कैंडिडेट हाई स्कूल पास हो प्लस उसके पास आईटीआई होना चाहिए, वो भी मैकेनिकल ट्रेड से, और, और उसके पास छह साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों ध्यान रहे ड्राफ्टमैन सी में भी आपका स्किल टेस्ट होगा। तो दोस्तों ध्यान है आपको सिर्फ और सिर्फ दो पोस्ट में स्किल टेस्ट देना है, एक तो ट्रेड्समैन में और एक ड्राफ्टमैन में। जो लोग दोस्तों ट्रेड्समैन और ड्राफ्टमैन में अप्लाई करेंगे उनको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा, अदरवाइज आपका सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ रिटन टेस्ट के आधार पर हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं इसमें सिलेक्शन के बाद आपको सैलरी इसमें कितनी मिलेगी। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में जो सैलरी बता रहा हूँ ये बेसिक सैलरी है, ये पूरी ग्रॉस पे आपकी नहीं है। तो दोस्तों इसमें आपकी बेसिक पे अठारह हज़ार से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक बेसिक पे रहेगी। इसमें लोग दोस्तों अभी लगभग आप सारे डी ए डी ए सारे वगैरह मिला के दस से पंद्रह हज़ार और जोड़ दीजिए तो आपकी सैलरी लगभग वही बत्तीस से पैंतीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से इन हैंड स्टार्टिंग में बनेगी। अब दोस्तों इस वीडियो के सबसे लास्ट में थोड़ी मैं आपको एडवाइस देना चाहता हूँ, जैसा कि मैं अपने हर एक वीडियो में देता हूँ आप लोगों को, कि आप लोग ऐसे ही किसी का वीडियो देख के किसी भर्ती में अप्लाई ना करें। आप लोग दोस्तों उसके लिए उस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर देखें। जैसा कि आज मैंने इस भर्ती के बारे में बताया तो आप लोग इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप लोग वहाँ पर जाइए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए और वहाँ पर मैंने इस भर्ती का नोटिफिकेशन डाल दिया है। आप लोग नोटिफिकेशन जाकर देखें, चीज़ों को समझें, उसके बाद अगर आपका दिल कहे तभी आप लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना, अदरवाइज आप लोगों को इस वैकेंसी में अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। क्योंकि दोस्तों जब तक आप लोग किसी काम के लिए मेंटली रूप से प्रिपेयर नहीं होंगे तो उस काम को करने में आपको मजा नहीं आएगा और आप लोगों को सफलता नहीं मिलेगी। इसलिए दोस्तों किसी भर्ती में अप्लाई करने से पहले आप लोगों को मेंटली और शारीरिक दोनों रूप से आपको मतलब सक्षम होना जरूरी है। इसलिए दोस्तों आप लोग पहले एक बार नोटिफिकेशन जरूर देख लेना। अगर फिर भी अगर आपको कोई डाउट्स लगे नीचे आप लोग कमेंट करना, मैं आपके हर एक कमेंट के जवाब जोड़ दूंगा।